हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है गरिमा स्टडी पॉइंट पे। और आज की क्लास में हम लोग pavlov का क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत देखेंगे, यानी pavlov का जो क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत है इसको आज की क्लास में हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं। हालाँकि इसके जो कॉन्सेप्ट थे वो सारे चीज़ हमने पढ़ रखे हैं। कॉन्सेप्ट क्या था इसका, कुछ इन्होंने बताया था कि जब किसी व्यक्ति के साथ अनकंडीशनल स्टिमुलस पेश करते हैं तो व्यक्ति उसके परिप्रेक्ष्य में क्या करता है, अनकंडीशनल रिस्पॉन्स करता है। लेकिन वही इन्होंने कहा कि अगर उसी अनकंडीशनल स्टिमुलस जो कि उसके सामने आ रहा है, अगर उसके कुछ सेकंड पहले हम उसके सामने कंडीशनल स्टिमुलस ले आए तो ये जो क्रियाएँ अनकंडीशनल स्टिमुलस के साथ हो रही थी, यही क्रिया अब क्या हो जाएगी, कुछ बार बार यही प्रक्रिया दोहराने पे जो होने लगेगी वो कंडीशनल स्टिमुलस के साथ होगी। और एक टाइम के बाद ये दोनों क्या होंगे, इसके मध्य ये जो व्यक्ति के सामने ऐसी समस्याएँ आ रही हैं वो इन दोनों के मध्य साहचर्य स्थापित करेगा। उसी को इन्होंने क्या कहा था, अनुबंधन यानी कि कंडीशनिंग कहा था। ठीक है, आगे देख लीजिएगा आप लोग, इसको क्या कहा था, कंडीशनिंग कहा था। तो इसी को हम आगे देखेंगे। तो देखिए इनका जो प्रयोग था वो एक कुत्ते पर था। pavlov ने एक जो प्रयोग किया था वो एक कुत्ते पर किया था। तो यहाँ एक चीज़ देखने वाली बात है कि यहाँ जो चीज़ें लिखी हुई हैं उसको थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा कि इनके इस कुत्ते के सामने क्या हुआ कि इन्होंने भोजन के रूप में एक अनकंडीशनल स्टिमुलस पेश किया, यानी भोजन के रूप में जो है एक अनकंडीशनल स्टिमुलस जो है इसके सामने दिया गया। स्वाभाविक क्रिया क्या थी कि कुत्ते के मुंह में लार आना स्वाभाविक क्रिया थी, जनरल सी बात है। अगर कुत्ता भूखा है उसके सामने भोजन ले ले आया जाएगा तो वो रिस्पॉन्स क्या करेगा, उसके मुंह में लार आएगी। pavlov ने क्या कहा, क्या किया कि जो खाना देने के पहले कुछ घंटे की आवाज़ की, और ये क्रिया इन्होंने कई दिनों तक दोहराई, लगातार दोहराते रहे। और ये कंडीशनल जो स्टिमुलस है ये घंटी के रूप में जो उन्होंने दिया, तो उन्होंने पाया कि कुछ समय बाद कुत्ता जो है वो खाना ले आने के बजाय केवल मात्र घंटी बजाने से ही क्या करने लगा, एक कंडीशनल रिस्पॉन्स करने लगा कंडीशनल स्टिमुलस के प्रति। यानी जो उसका अनकंडीशनल रिस्पॉन्स मुँह में लार आना वो अब क्या हुआ था, वो घंटी के साथ हो रहा था। इसी तरीके से आगे देखें तो आगे जो है आ, क्या हुआ कि जो घंटी की आवाज़ जो थी, एक मिनट, कि ये जो घंटी की देखिए आवाज़ जो थी वो उद्दीपन थी, ये अनकंडीशनल, ये कंडीशनल स्टिमुलस था। और जो लार का स्राव आना था वो उसके प्रति अनुक्रिया थी। जब वो इन दोनों के मध्य क्या करता है, साहचर्य स्थापित कर लेता है। यहाँ थोड़ा एक मिनट, हम्म, तो देखिए यहाँ जो है जो घंट की आवाज़ है, ये कंडीशनल स्टिमुलस था और लार का स्राव आना ये अनुक्रिया थी। जब इन दोनों के मध्य क्या करता है, वो सहचर स्थापित कर लेता है, यानी क्या करता है, देखिए सहचर स्थापित कर लेता है तो इसको इन्होंने क्या कहा था, अनुबंधन। और इसी को इन्होंने सीखना माना है। कि इन्होंने कहा अनुबंधन द्वारा किसी प्रकार किसी प्रकार का सीखना आ, सीखा जा सकता है, किसी प्रकार से सीखा जा सकता है, ठीक है। किसी प्रकार को अगर सीखना है तो इससे अनुबंधन द्वारा हम सीख सकते हैं, इसे pavlov ने कहा था। आगे एक जो एक्सपेरिमेंट है वो आगे एक बच्चे पे भी एक्सपेरिमेंट किया था, pavlov ने नहीं किया था ये, ये किया था वाटसन तथा उनकी पत्नी रेनर ने किया था 1920 में, अल्बर्ट नामक शिशु, अल्बर्ट नामक बच्चे पर किया था। देखिए ये बच्चे का फिगर है, इसको, इसके ऊपर एक प्रयोग किया था। देखिए इसमें प्रयोग किया क्या था, इस इन्होंने जो है मानव शिशु पर क्या किया था, प्रयोग किया था। इन्होंने पाया कि जो है मानव शिशु पशु के समान अनुबंधन द्वारा सीखते हैं, यानी मानव शिशु भी क्या होता है, पशुओं के समान ही अनुबंधन द्वारा सीखते हैं। तो इसी को इन्होंने क्या कहा था, सामान्यकरण की संज्ञा दी थी। आगे देखते हैं इन्होंने प्रयोग में क्या बताया था। इन्होंने देखा कि जैसे क्या होता है, एक कंडीशनल स्टिमुलस अगर किसी व्यक्ति के सामने आता है, ये देखिए तीव्र आवाज़ की जाए तो वो क्या होता है, डर जाता है। जाहिर सी बात है उसके प्रति वो कैसे अनुक्रिया करेगा, डर जाएगा। तो इन्होंने क्या किया कि इसी तीव्र आवाज़ के जस्ट पहले क्या किया, एक सफ़ेद खरगोश बच्चे के सामने रखा। सफ़ेद खरगोश बच्चा देखा और उसके साथ वो खेलने लगा और तेज़ी से तेज़ आवाज़ की गई उसके बाद, और ये किया बार बार दोहराई गई। तो एक समय बाद देखा गया कि जो बच्चा है वो सफ़ेद चूहे से डरने लगा, ना कि उस आवाज़ से जो अभी तक डर रहा था, उसका जो सहचर्य स्थापित किया उसने, उसने किसके साथ कर लिया, चूहे के साथ कर लिया। यानी अब वो चूहे से मिलता जुलता कोई भी, चाहे वो रोएदार उससे मिलता कोट हो या खरगोश हो, उसके जैसे दिखने वाली चीज़ें हो, उससे क्या हुआ, वो डरने लगा। वो ये सोचने लगा कि जब ये चूहा आएगा तो ये तेज आवाज़ ज़रूर होगी। तो अब क्या हुआ, वह पहले ही उससे डरने लगा। तो इस तरीके से उसने क्या किया, चूहे और जो भय है उसके अंदर, उन दोनों के मध्य क्या किया कि सहचर्य स्थापित किया और एक अनुबंध, जो सहचर्य स्थापित किया उसी को इन्होंने अनुबंधन कहा और उसी के द्वारा इन्होंने कहा कि बच्चे ने ये सीख लिया कि, कि जो है चूहा, चूहा जब आएगा तो ये ऐसी आवाज़ होगी। तो आगे देखें तो वाटसन ने अपने प्रयोग के आधार पर pavlov की जो क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत का एक विस्तृत प्रयोगात्मक समर्थन भी किया। इतना ही नहीं, pavlov ने क्या कहा इसके बारे में, pavlov ने जो ये दावा किया, pavlov ने जो है pavlov ने जो है यहाँ क्या किया, ये दावा किया कि जो अनुबंधन द्वारा सभी तरीके की सीखने की व्याख्या की जा सकती है। ठीक है, जो अनुबंधन द्वारा क्या किया जा सकता है, सभी प्रकार की सीखने की व्याख्या की जा सकती है। आगे देखें तो जो क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत के अनुसार इन्होंने क्या बताया कि खास खास ऐसे संप्रत्यय कुछ कॉन्सेप्ट हैं जिन पर pavlov ने अधिक बल डाला है, जिनसे सीखने के स्वरूप एवं विशेषताओं पर अधिक रोशनी पड़ती है। ऐसे संप्रत्यय में निम्नांकित जो संप्रत्यय है शिक्षा के दृष्टिकोण से अधिक महत्वपूर्ण है। कुछ इन्होंने कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं जिनको इस शिक्षा के उससे बहुत ही महत्वपूर्ण है और जो इन्होंने प्रयोग किया है, यानी ये जो सीखना बताया इन्होंने, उसमें कुछ ध्यान देने वाली बातें हैं। उन चीज़ों को हम फॉलो करेंगे तभी हम चीज़ों को सीख पाएंगे, अदरवाइज़ नहीं कर पाएंगे। तो इन्होंने उसमें क्या-क्या दिया है आइए देखें। तो इन्होंने सबसे पहले बात की है, देखिए इधर कुछ कॉन्सेप्ट है उसमें उन्होंने दिया है। सबसे पहले जो दिया है उन्होंने कंडीशनल स्टिमुलस अनकंडीशनल स्टिमुलस का समय अंतराल दिया हुआ है। इन्होंने कहा कि जो अ, जो कंडीशनल स्टिमुलस तथा जो अनकंडीशनल स्टिमुलस के बीच का जो समय अंतराल होगा वो क्या होगा, एक महत्वपूर्ण कारक बात बताया इन्होंने। इन्होंने वो समय जो बताया है वो कितना बताया है, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड का बताया है, यानी इतना ही टाइम लमसम इसके इतना ही टाइम होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा या कम, बहुत ज़्यादा या कम होगा तो हम जो है उसमें क्या होगा, सीख नहीं पाएंगे। यानी अगर वो जो बहुत डिस्टेंस होगा इन दोनों का, कंडीशनल स्टिमुलस और अनकंडीशनल स्टिमुलस का जो देने का जो समय है वो बहुत ज़्यादा अंतर पे होगा तो फिर ये कंडीशन नहीं आ, होगी ऐसी। तो आगे देखें तो दूसरा है सामान्य उद्दीपन सामान्यीकरण। उद्दीपन सामान्यीकरण में इन्होंने कहा कि जब व्यक्ति क्या होता है कि अनकंडीशनल स्टिमुलस यानी जो उसके सामने अनकंडीशनल स्टिमुलस दिया जाता है उसके प्रति वो क्या करता है, अनुक्रिया सीख लेता है। यानी उस उद्दीपन से जो मिलते जुलते अन्य उद्दीपनों के प्रति अगर वह वैसी ही अनुक्रिया करता है तो उसे हम उद्दीपन सामान्यीकरण की संज्ञा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल के तरीके से अगर देखें तो जब कोई छात्र किसी शिक्षक के प्रति नकारात्मक मनोवृत्ति विकसित कर लेता है तो वह ऐसा ही मनोवृत्ति उन सभी शिक्षकों के प्रति विकसित कर लेता है जो उसके घनिष्ठ सहयोगी होते हैं। यहाँ तक कि छात्र उसके छात्र द्वारा लिखित पुस्तक के प्रति भी नकारात्मक मनोवृत्ति विकसित कर लेते हैं। तीसरा इन्होंने क्या दिया, विभेद। यानी तीसरा विभेद। विभेद में इन्होंने कहा कि जो विभेद है, जैसे जैसे क्या होता है कि बच्चे जैसे जैसे सीखने वालों के लिए दिए जाने वाले प्रयासों की संख्या जो होती है बढ़ती जाती है, वैसे वैसे व्यक्ति जो क्या करता है, अनुबंधित उद्दीपन यानी जो कंडीशनल स्टिमुलस उसको दिया जा रहा है, ठीक है, जो मूल अनुबंधित उद्दीपन है तथा जो अन्य जो सिमिलर उससे मिलता जुलता कोई स्टिमुलस है उसके बीच क्या करता है, वो अंतर करना या विभेद करना सीख लेता है। इसका परिणाम यह होता है कि व्यक्ति सिर्फ जो मूल अनुबंधित जो उद्दीपन है उसके प्रति ही अनुक्रिया करता है, यानी वो जो मूल अनुबंधित अनुक्रिया है उसके प्रति ही वो उद्दीपन है उसके प्रति क्या करेगा, अनुक्रिया कर लेगा। अन्य उसके जैसे दिखने वाले जो उद्दीपन है उनके प्रति वो अनुक्रिया नहीं करता है। आगे देखेंगे तो यहाँ विभेद को हम लोग ने समझा। आगे देखेंगे तो इसमें विलोप, आगे जो है विलोप, विलोप में इन्होंने बताया कि जैसे क्या होता है कि जब पुनर्बलन या स्वाभाविक जो उद्दीपन है कि अनुपस्थिति में व्यक्ति को अनुबंधित अनुक्रिया बार बार की जाती है, यानी अगर हम क्या करें, जो पुनर्बलन या जो कंडीशनिंग स्टिमुलस की अनुपस्थिति में हम क्या करें, अनुबंधित अनुक्रिया बार बार की जाए, यानी कि हम जो वो कुत्ता था उसके सामने हम घंटी बजा रहे थे और उसके बाद खाना दे दे रहे थे, तो वो एक टाइम के बाद सीख गया कि घंटी बजेगी तो हमको खाना मिलेगा, और उससे वो क्या किया, उसने ये सीख लिया कि घंटी बजना और जो उसका लार आना जो एक अंश के मध्य साहचर्य स्थापित किया वो अनुबंधन करके उसको सीख लिया। लेकिन यहाँ इन्होंने कहा कि अगर घंटी बजाई जाए और खाना ना दिया जाए तो क्या होगा कि कुछ टाइम बाद जब हम देखेंगे कि जो आ, सीखने की प्रवृत्ति है, जो अनुबंधन की प्रवृत्ति है, जो साहचर्य की प्रवृत्ति थी, वो क्या होगी, विलोप हो जाएगी। यानी इन दोनों के मध्य वो साहचर्य स्थापित नहीं करेगा, क्योंकि उसको पता चल जाएगा कि घंटी बजेगी लेकिन भोजन नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से उसके अंतर्गत ये सारी जो आ, आ, जो साहचर्य वो स्थापित करा था वो अब नहीं करेगा। तो इसी को उन्होंने क्या किया, विलोप की संज्ञा दी। देखिए इसमें क्या क्या कह रहे हैं कि इसकी शक्ति शनैः शनैः घटती जाएगी धीमे धीमे। अगर ये जब पुनर्बलन का स्वाभाविक उद्दीपन की अनुपस्थिति में व्यक्ति को अनुबंधित अनुक्रिया बार बार की जाती है तो इसकी शक्ति क्या होती है, शनैः शनैः घटती जाती है। इसे ही इन्होंने विलोप की संज्ञा दी है। आगे इन्होंने ये भी बोला है कि स्वतः पुनर् पुनर्लाभ को भी इन्होंने बताया है। यहाँ क्या किया है कि स्वतः पुनर्लाभ की बात भी इन्होंने बताई है। स्वतः पुनर्लाभ क्या है? स्वतः स्वतः पुनर्लाभ में बताया है कि जो विलोप की जो घटना है ये काफ़ी संबंधित है। जब कोई सीखी गई अनुक्रिया का विलोप हो जाता है, यानी कि वो उसको आ, कहीं छूट जाता है, विलोप हो जाता है, ख़त्म हो जाता है एक तरीके से, तो थोड़े समय बीतने के बाद यदि उस अनुक्रिया से संबंधित जो उद्दीपन को व्यक्ति के सामने पुनः दिया जाए, यानी बाद में फिर उसको जो है घंटी बजने पे खाना दिया जाने लगे, तो व्यक्ति पुनः उसी सीखी गई अनुक्रिया को आंशिक रूप से करता है। इसे ही क्या कहते हैं, स्वतः पुनर्लाभ कहते हैं। यानी कि बाद में अगर उसको घंटी बजा के भोजन दिया जाए तो आंशिक रूप से वो क्या करेगा, वो क्रिया करने लगेगा, यानी उसके मुंह में लार आना थोड़ा प्रारंभ हो जाएगा। तो इसी को उन्होंने स्वतः पुनर्लाभ कहा। आगे देखें तो पुनर्बलन की बात इन्होंने की। एक मिनट, आगे जो है इन्होंने क्या किया, पुनर्बलन की बात की, यानी कि ऑप्शन नंबर फाइव। पुनर्बलन में इन्होंने बोला कि क्लासिकल जो अनुबंधन का जो एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है, इन्होंने अपने सिद्धांत में पुनर्बलन का नाम नहीं लिया, बल्कि उसको एक अनकंडीशनल स्टिमुलस रूप के रूप में प्रयोग किया है। जो अनकंडीशनल स्टिमुलस बताया है वही यहाँ क्या है, पुनर्बलन का आ, आ, को बताएगा। pavlov ने जो है, pavlov के प्रयोग में जो है जो स्वाभाविक उद्दीपन भोजन था, जो कि जो एक पुनर्बलन का उदाहरण है। अगर सीखने की परिस्थिति में पुनर्बलन को किसी जो कि कंडीशनल स्टिमुलस था के साथ बार बार उपस्थित नहीं किया जाता तो सीखने का कोई प्रश्न नहीं उठता। यानी इन्होंने पुनर्बलन को क्या किया है, महत्वपूर्ण माना। इन्होंने कहा कि अगर आ, सिखा मतलब किसी बच्चे या किसी व्यक्ति को सिखाना है तो उसके साथ पुनर्बलन होना आवश्यक है, अन्यथा वह सीखेगा नहीं, यानी उसको साथ साथ दिए जाना ज़रूरी है। आगे देखें तो आगे जो छठा पॉइंट है वो पुनर्बलन एवं सॉरी पुनरावृत्ति एवं समीपता की बात करते हैं। इसमें कह रहे हैं कि जो क्लासिकल अनुबंधन में जो पुनरावृत्ति एवं समीपता का महत्व जो है इन्होंने अधिक दिया है। इसमें कहा है कि अनुबंधन जो स्थापित होने का यह आवश्यक है, यानी जो अनुबंधन हम स्थापित करते हैं, यानी उसमें क्या करता था कि जो कंडीशनल स्टिमुलस के साथ हम क्या करते थे, अनकंडीशनल रिस्पॉन्स या कंडीशनल रिस्पॉन्स इसके प्रति जो करते थे, इनके मध्य हम क्या करते थे, सहचर्य स्थापित करते थे। ठीक है, इनके मध्य क्या करते थे, सहचर्य स्थापित करते थे और वही जो है अनुबंधन इन्होंने कहा था। तो इन्होंने कहा कि जो अनुबंधन है, यानी जो अनुबंधन हम स्थापित होने के लिए ये इस कंडीशन को आने के लिए क्या आवश्यक है, क्या इस आवश्यक है कि जो जो अनुबंधन को मतलब कि जो स्थापित होने के लिए आवश्यक है जो कंडीशनल स्टिमुलस है और जो अनकंडीशनल स्टिमुलस है, इसके जो समय के रूप में निकटता होनी चाहिए। इन दोनों का जो समय अंतराल है इसमें क्या है, निकटता होनी चाहिए। ठीक है, इस जो समय अंतराल इन दोनों के मध्य क्या होना चाहिए, निकटता होना चाहिए, यानी जो टाइम पीरियड होना चाहिए, ये तो भी हमने देखा ही था, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड का होना चाहिए। ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड का होना चाहिए कि आसपास हो, साथ ही साथ दोनों की पुनरावृत्ति, साथ ही साथ इन दोनों की जो पुनरावृत्ति है वो बार बार क्या हो जाए, यानी कि इन दोनों की जो पुनरावृत्ति है वो क्या हो जाए, इनकी जो जीरो पॉइंट फाइव हो और इनकी जो है पुनरावृत्ति हो। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग ने देखा कि इनके जो कॉन्सेप्ट है, इनके सिद्धांत को। I hope आपको क्लास समझ में आई होगी। तो अगर फ्रेंड्स अगर आपको ये क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और कोई भी सब्स कोई भी आ, आपको कोई भी जो भी कुछ आपको इस वीडियो के बारे में कहना हो तो प्लीज़ कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, यानी कोई सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो thank you friends, इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.